जिसके कान हों वो सुन ले, जिसकी आंखें हों वो देख ले। टेक्नोलॉजी के ज़माने में आजकल कोशिश की जाती है कि आपसे किसी ना किसी तरह से आपकी डिटेल निकलवाई जाए और आपका रजिस्ट्रेशन या आपकी आईडी किसी तरह से बनवाई जाए। और इसका मकसद है आपकी पहचान करना कि आप आखिर हैं कौन। दरअसल वो ये जानना चाहते हैं कि आप आखिर किसकी ओर हैं। आज से 2000 साल पहले भी कुछ ऐसा ही हुआ था। एक पागल राजा के दिमाग में ये बात आई थी कि इस दुनिया में जितने भी लोग रहते हैं उन सबों के नाम लिखे जाने चाहिए। जी हाँ, ये घटना घटी थी इज़राइल में। आइए जान लेते हैं कि आखिर असल में हुआ क्या था।
नासरत नगर के सब लोग सुनो कि कैसर अगस्तुस की आज्ञा से गलील और यहूदिया प्रांत के सभी निवासियों की गिनती होगी। इसीलिए सभी लोगों को अपने वतन में जाकर शीघ्र ही नाम दर्ज करवाना होगा।
जरा कल्पना कीजिए, आपकी 14-15 साल की एक बीवी है जो कि शादी से पहले से ही प्रेग्नेंट है और उसकी डिलीवरी भी बस होने ही वाली है कि आपको बड़ी हड़बड़ी में निकलना पड़ता है किसी ऐसी जगह की ओर जो आपके घर से लगभग 100 किलोमीटर दूर है। ऐसी कौन सी मजबूरी आ पड़ी जो प्रेग्नेंट बीवी को लेकर के इतनी दूर जाना पड़ा? अरे 2-4 महीने बाद भी तो जाया जा सकता है। जी नहीं, वहाँ पर एक ज़बरदस्ती की गई थी, एक फरमान निकाला गया था कि आपको अपने शहर में जाना ही जाना है। उन दिनों में अगस्तुस कैसर की ओर से आज्ञा निकली कि जगत के सारे लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब क्विरिनियुस सीरिया का हाकिम था और सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए। अतः यूसुफ भी इसलिए कि वो दाऊद के घराने और वंश का था, इसलिए गलील के नासरत से यहूदिया में गया था। वो दाऊद के नगर बेतलहम को गया ताकि अपनी मंगेतर मरियम के साथ, जो कि गर्भवती थी, अपना नाम लिखवाए। जी हाँ, अगस्तुस कैसर ने सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं ऐसी आज्ञा दी थी। अब अगर आपको भूख लगी है और आप अपने घर में हैं तो आप कहाँ जाएंगे? जी हाँ, किचन में, क्योंकि खाने का सामान तो किचन में ही मिलेगा, रोटी तो किचन में ही मिलेगी। यीशु ने कहा कि जीवन की रोटी मैं हूँ। इसी कारण से जब परमेश्वर को जीवन की रोटी को इस संसार में लाना था तो उसने एक जगह चुनी, बेतलहम। इब्रानी भाषा में बेत का मतलब होता है घर और लहम का मतलब होता है रोटी, मतलब रोटी का घर, यानी खुदा की नज़र में जो किचन है उसमें। वो मसीहा बेतलहम में पैदा होगा, इसकी भविष्यवाणी मीका 4:2 में दी है। हे बेतलहम एप्राता, यदि तू ऐसा छोटा है कि यहूदा के हजारों में गिना नहीं जाता, तो भी तुझ में से मेरे लिए एक पुरुष निकलेगा जो इजरायलियों में प्रभुता करने वाला होगा, और उसका निकलना प्राचीन काल से होता आया है।
उत्पत्ति पैंतीसवें अध्याय में जब याकूब की पत्नी राहेल एप्राता के मार्ग में बेतलहम के पास मर जाती है, वहाँ एक बड़ी अजीब सी बात लिखी है। बीसवीं आयत में लिखा है कि याकूब ने उसकी कब्र पर एक खंभा खड़ा किया और इक्कीसवीं आयत में लिखा है कि फिर इज़राइल ने कूच किया। जी हाँ, परमेश्वर ने यहाँ नाम बदल दिए हैं और बाइबल में कुछ भी बेकार में नहीं दिया। बीसवीं आयत में लिखा है कि राहेल की कब्र पर वो खंभा आज तक बना है और फिर इक्कीसवीं आयत में लिखा है कि एदेर नामक गुम्मट से आगे बढ़कर अपना तंबू खड़ा किया। इसे कहते हैं Migdal Eder, tower of the flock. Bethlehem के पास ये वही जगह है जहाँ पर मंदिर में कुर्बान होने वाले जानवरों को रखा जाता था। जब स्वर्गदूत गरड़ियों के पास आते हैं तो वो कहते हैं, यही मसीह प्रभु है और तुम्हारे लिए इसका एड्रेस ये है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिपटा हुआ और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। ये भविष्यवाणी शायद आप ढूंढ ना पाएं, मीका चार आठ में दी है। हे एदेर के गुम्मट, हे सिय्योन की बेटी की पहाड़ी, पहली प्रभुता अर्थात यरूशलेम की बेटी का राज्य तुझे मिलेगा। यहाँ पर वो मादा जानवर लाई जाती थी जो कि गर्भ से होती थी और इसीलिए मरियम को यहाँ लाया गया क्योंकि बाइबल में लिखा है कि उनके लिए सराय में जगह नहीं थी। बाइबल एक आत्मिक या रूहानी किताब है। ये शारीरिक या दुनियावी लोगों की समझ से बाहर है। इसमें छोटी-छोटी भविष्यवाणियों को पूरा करने के लिए परमेश्वर शैतान के मन में कुछ डालता है और शैतान इंसान के मन में कुछ डालता है। एक पागल राजा के दिमाग में आ जाता है कि सारी दुनिया के लोगों के नाम लिखे जाएं और भविष्यवाणियां पूरी पर पूरी होती चली जाती हैं। परमेश्वर की योजनाओं की एक बहुत बड़ी तस्वीर धीरे-धीरे करके पूरी होती जा रही है और आप और मैं उसका हिस्सा हैं। एक छोटी सी घटना से सब कुछ ऐसे जाकर सेट हो जाएगा कि परमेश्वर की सारी भविष्यवाणियां पूरी हो जाएंगी। दुनिया बहुत ही तेजी से बदल रही है, लेकिन इस बदलती दुनिया में परमेश्वर अपने वचन को पूरा करने के लिए जागृत है। जब यीशु का पहला आगमन हुआ तो रजिस्ट्रेशन होने की प्रक्रिया बहुत तेज हो गई थी। मैं मानता हूं कि यीशु के दोबारा आने से पहले भी ये रजिस्ट्रेशन होने की प्रक्रिया बहुत तेज शुरू हो जाएगी और वो समय जल्द आ पहुंचा है जब यीशु आएंगे और अपना क्रोध इस पृथ्वी पर उंडेलेंगे। क्या आप यीशु को जानते हैं? क्योंकि बचाने वाला मसीहा तो वही है और वो इसीलिए पैदा होकर इस दुनिया में आया था।